आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की वोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ हमें बताना है कि दिये गए आप्शिन्स में से किसमे ग्लॉकिडियम लार्वा एपसेंट होगा यानि इनमें से किसमें हमें नहीं मिलेगा अब लार्वा हम जानते हैं कि एक ऐसी intermediate stage होती है indirect development show करने वाले animals में जो कि इनके young ones और sexually mature adult के बीच में आती है और ग्लॉकिडियम लार्वा हमारे mollust में यानि mollust का phylum के कुछ members में पाया जाने वाला एक ऐसा लार्वा है जिसको हम कह सकते हैं कि यह young one और adult के बीच में एक parasitic type की stage होती है यहाँ पर ग्लॉकिडियम लार्वा का हम diagram देख सकते हैं हम देखेंगे कि हमें sharp spines इस लार्वा में मिलती हैं जो कि बाहर की तरफ नहीं बलके अंदर की तरफ directed होती हैं हम कह सकते हैं inwardly projecting sharp spines हमें इसमें मिलती हैं यह इसका characteristic feature होता है और यह लार्वा fishes के साथ इनके gills या fins के साथ attach होके एक parasite की तरह act करता है तो ग्लॉकिडियम लार्वा क्या है? यह inwardly projecting sharp spines bear करने वाला fishes की gills पे चिपक कर एक parasite की तरह रहने वाला एक लार्वा है जो कुछ mollusk में हमें मिलता है और particularly हमारे mollusk का phylum में एक class होती है जिसको हम palissy poda कहते हैं इसके members में development के दोरान यह लार्वा हमें मिलेगा तो unio जो हमें यहाँ पर दिया हुए यह हमारा एक तरह का fresh water muscle हो जाता है river muscles भी जिसको हम कहते है और pintada जो हमें दिया है यह एक तरह का oyster है जिसको pearl oyster के नाम से भी जाना जाता है यह दोनों ही हमारे palissy poda class में आ जाएंगे तो इन दोनों में तो यह larva हमें मिलेगा लेकिन sapia जो हमें यहाँ पर दिया यह scientific name हम यूज करता है अपनी cuttlefish के लिए और यह हमारे palissy poda नहीं बलकि cephalopoda नाम की class में mollusk के अंडर आ जाती है जिसमें octopus और squid वगेरा भी होता है और इसमें development direct होती है बीच में larva की stage नहीं होती तो ब्लॉक के डियाम इसमें हमें नहीं मिलेगा absent किसमें था यही बताना था तो option C, sapia या cuttlefish हमारा correct answer है Classics to 12 से लेके meet IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें doubt net app या whatsapp कीजे अपने doubts आच चार्सो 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 पर